नमस्कार शाथियो उमीद करते हैं आप सभी अच्छे होंगे सवस्त होंगे HSC CT कैंडिडेट्स के लिए आज बड़ी खुसकबरी सामने आई कोर्ट में आज सुनवाई थी और अच्छी खुसकबरी ये है कि जितने भी ग्रूप है CT में सभी का एकजैम करवानी के लिए कोर्ट ने हरी जंडी दे दी अब सभी 41 के 41 ग्रूपों की जो एकजैम है वो होसकेंगे लेकिन एक जो नेगिटिव न्यूज है वो ये रही कि ग्रूप नंबर 56 और 57 है उन पर अभी भी 60 जारी रहेगा लेकिन 57 को छोड़कर बख की जितने भी ग्रूप हैं उन सभी में अब जो एकजैम है वो होसकेगा तो ये भी एक बड़ी जो खुसकबरी है कैंडिडेट्स के लिए कही जा सकती है इसके अलावा सीटी से जुड़े जितने भी पिटिशनर थे जिसने पंजाब हरियाना हाई कोर्ट में अपेल दायर की थी उन सभी को भी एकजैम देने की जो छूट है वो मिल चुकी है यानि वो भी एकजैम में सामिल होसकेंगी तो दोस्तों बड़ी अपडेट है अब जितनी भी वकैंसी आनी है सीटी बेस पर लगबग अठाई हजार के करीब वकैंसी होगी उनका रास्ता साफ हो चुका है अब एकजैम लेगी हलांकि ग्रूप नंबर 56 और 57 पर जो सटे है वो जारी रहेगा लेकिन बाकी जितने भी ग्रूप है उन सभी का अब जो एकजैम होसकेगा चाहे वो टेकनिकल पोस्ट हो या नोन टेकनिकल पोस्ट हो एकजैम लिया जासकेगा तो साथियों बड़ी खुसकबरी की बात है कि HSC अब सभी ग्रूपों का जो एकजैम हो लेशकेगी लेकिन ग्रूप नंबर 56 और 57 पर श्टे जारी रहेगा हलांकि कल TGT की भी सुनवाई थी जिसमें कैंडिडेट्स को जटका मिला था क्योंकि अगली जो सुनवाई है वो एक महीने के बाद दे दी गई 16 जनवरी की लेकिन जहां तक बात CT कैंडिडेट्स की है अब उनके लिए ये खुसकबरी है देखने वाली बात होगी दोस्तों HSC दोवारा इन ग्रूपों का जो एक्जैम है कब तक लियाजास केगा और कब तक ये वकैंसी पूरी होगी धन्यवाद